नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। My name is Sunny Verma और जैसा कि आप सभी से पूछा गया था पिछले सेशन में कि आप लोग क्या पढ़ना पसंद करेंगे, हिस्ट्री या फिर पॉलिटी, तो आप सभी ने इस हिस्ट्री का नाम लिया था, मॉडर्न हिस्ट्री का लिया था, but I am not going to start with modern history, I am going to start with ancient history, right. बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चलेंगे और फिर हम 1947 और उसके बाद भी जो हमारे हिस्टोरिकल डेवलपमेंट्स हुए, पॉलिटिकल हो, एडमिनिस्ट्रेटिव हो या बैंकिंग के अंदर हो, वो सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे, right. Today's topic is from INDUS VALLEY CIVILIZATION, लेकिन INDUS VALLEY CIVILIZATION को समझने से पहले हम बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे। तो एंशिएंट हिस्ट्री के मैराथन सेशन चलते रहेंगे बस। अब अभी तो जितने आवर की होगी क्लास उतने ही आवर की होगी या जितने मिनट की होगी। उसके बाद डेली बेसिस पर हम सिर्फ और सिर्फ एंशिएंट हिस्ट्री की बात करेंगे, फिर मेडिवल की, फिर मॉडर्न हिस्ट्री की बात करेंगे, राइट। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय Bharat and God bless you all. ठीक है जी। सो सबसे पहले आपने हिस्ट्री को समझना है कि हिस्ट्री के अंदर डिवीजन कैसे किया जाता है। देखिए, अब जियोग्राफी तो नहीं है ये कि हम इसके अंदर जियोलॉजिकल टाइम स्केल या एंथ्रोपोलॉजी की बात कर लेंगे, रॉक सिस्टम की बात कर लेंगे, मैमल्स कब इवॉल्व हुए, एग लेइंग एनिमल्स कब इवॉल्व हुए, उन सब की बात नहीं करेंगे। यहाँ पर हिस्ट्री क्या होता है, actually history is the record of events. क्या होता है ये? Record of event is called history या इवेंट्स इज कॉल्ड हिस्ट्री। हिस्ट्री के अंदर तीन चीजें होती है, एक होता है प्री हिस्ट्री, एक होता है प्रोटो हिस्ट्री और एक होता है हिस्ट्री। गेटिंग माय पॉइंट? समझ रहे बात को? कुछ ना कर ऋतिक, तू चिल कर, चिल, ठीक है। क्या ही कर सकते हैं फिर जब समझ नहीं आ रहा, बिना कोई एफर्ट डाले आप ऐसा बोलेंगे तो चिल कर भाई, ठीक है। तो record of event is history. तो प्री हिस्ट्री क्या है? चिल करने का क्या मतलब है कि अभी चिल कर मतलब ट्राई टू अंडरस्टैंड थिंग्स कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ठीक है। प्री हिस्ट्री के अंदर वो चीजें हैं जब फूड गैदरर्स हुआ करते थे, सिविलाइजेशन वगैरह कुछ नहीं थी, होमो इरेक्टस हुआ करते थे, निएंडरथल्स हुआ करते थे, सभी शिकार करके खाना खा जाते थे, जानवर और ह्यूमन में कोई फर्क नहीं था, एप लाइक स्ट्रक्चर ही थे होमो इरेक्टस जिसको हम लोग बुलाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस जो एज है वो रहना कब से स्टार्ट किए थे? अगर हम बात कर रहे हैं ह्यूमंस की, बेशक उनकी जो बॉडी स्ट्रक्चर था अलग थे, बॉडी के ऊपर काफ़ी उनके हेयर्स वगैरह थे, हेयर थे मतलब कि अपार्ट फ्रॉम दिस कि वो सेमी नेकेड या फुल नेकेड रहते थे, फूड जो थे वो पका कर नहीं खाते थे, फिर बाद में उन्होंने फायर वगैरह को इन्वेंट किया। तो ये सब चीजें चलती रहेगी, हम इसको यहाँ पर देखेंगे। तो हमारे पास आता है Palaeolithic age, Neolithic age. Neolithic के बाद आता है आपका कैल्कोलिथिक एज, ठीक है जी, कैल्कोलिथिक एज। ह्यूमंस आपके कब इवॉल्व हुए? ह्यूमंस इवॉल्व हुए हैं यहाँ पर, यहाँ पर बोले तो कितने 1.6 मिलियन ईयर्स के बाद, 1.6 मिलियन ईयर्स के बाद, मतलब कि कुछ हो सकता है कि 5 लाख साल पहले इवॉल्व हुए हो, साढ़े पांच लाख साल पहले इवॉल्व हुए हो। तो इंडिया के अंदर जो ह्यूमंस हैं वो क्या कब से मिलना स्टार्ट हुए? देखिए एक जगह है इंडिया के अंदर ही, भीमबेटका केव्स। भीमबेटका मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के ऊपर एक बेलन वैली है जो कि आपकी यूपी में है, सोन वैली भी यूपी में है, कश्मीर में आपकी डिफरेंट डिफरेंट वैलीज हैं। वहां पर ह्यूमन सेटलमेंट्स के एविडेंसेस मिलते हैं। क्यों? क्योंकि वो केव्स में रहते थे और वो कुछ ड्रॉ वगैरह कर देते थे। तो पांच लाख से फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स के बीच का जो पीरियड है, जो होमो इरेक्टस का पीरियड है, इस टाइम पर ह्यूमंस के एविडेंसेस इंडिया में मिलते हैं, ठीक है। Bhimbetka caves that is central India में, यूपी के अंदर, बिहार के अंदर भी कुछ कुछ जगह है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूं कि history is divided into pre history and proto history and history, ठीक है जी। प्रोटो हिस्ट्री के अंदर लिखा तो है उन्होंने, इवेंट्स तो हैं, लेकिन उसको हमने डिकोड नहीं कर पाए कि वो कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। अगर हम उस लैंग्वेजेस को डिकोड कर लेंगे तो वो हिस्ट्री का पार्ट हो जाएगी, लेकिन हमें मालूम ही नहीं कि जो पहले के ह्यूमंस लिख कर गए हैं उसका मतलब क्या है, वो कन्वे क्या करना चाह रहे हैं, किस तरीके से वो कम्युनिकेट करते थे एक दूसरे से, वो भी नहीं मालूम, ठीक है जी। तो हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन किस पीरियड में आती है? हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन भी आपका प्रोटो हिस्ट्री में आती है, क्योंकि वो लोग भी हड़प्पन या INDUS VALLEY CIVILIZATION के टाइम पर भी पिक्टोग्राफी चलता था, मतलब कि पिक्चर्स बना करके वो कन्वे करना चाहते थे कि क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। तो आपका INDUS VALLEY CIVILIZATION भी प्रोटो हिस्ट्री में आता है। फिर हिस्ट्री में क्या आएगा? हिस्ट्री में आपका ऋग्वैदिक पीरियड के बाद के सारे इवेंट्स आएंगे। ऋग्वैदिक हमें मालूम है कि संस्कृत लैंग्वेज में क्या लिखा हुआ है, वो उन मंत्र का क्या मतलब है, मंत्रोच्चारण का क्या मतलब है। तो आपका ऋग्वैदिक पीरियड के बाद दैट इज 1500 बीसी एरा के बाद का जो पीरियड है वो हिस्ट्री में आएगा। इससे पहले के जितने भी इवेंट्स हैं, चाहे फिर वो आपके इंडस वैली के हों या फिर उससे भी पहले कोई सिविलाइजेशंस हो, वो आपके प्रोटो हिस्ट्री में आएगी। और जब ह्यूमन हंटिंग ट्राइब्स में रहते थे तो वो आपका प्रोटो हिस्ट्री में आएगी। Getting my point? Yes और नो? डन। तो अर्ली सेटलमेंट इंडिया के अंदर कुछ एविडेंसेस मिलते हैं। हाँ जी बिल्कुल मिलते हैं। तो उसका जो श्रेय जाता है, जो क्रेडिट जाता है, वो जाता है रॉबर्ट ब्रूस फुट को, जिसने इंडिया में डिस्कवर करी थी डिफरेंट डिफरेंट एक्सकवेशंस उन्होंने किया, उन्होंने ह्यूमन सेटलमेंट्स के ऊपर काफी रिसर्च की। आर्कियोलॉजिस्ट थे ये ब्रिटिश एरा में, तो उन्होंने पहली पैलियोलिथिक टूल को डिस्कवर किया जो कि एक हैंड एक्स था, ठीक है जी। बाद में प्री हिस्ट्री साइट्स काफी ज्यादा डिस्कवर हुई, तो उसका जो क्रेडिट जाता है मॉर्टिमर व्हीलर को जाता है, ठीक है जी। Mortimer Wheeler, Robert Bruce Foote, ये दोनों ही आर्कियोलॉजिस्ट थे ब्रिटिश एरा में और इनके पास पूरा का पूरा क्रेडिट जाता है। As you can see this things कि आपको हिस्ट्री ऐसा ही नहीं कि INDUS VALLEY CIVILIZATION से स्टार्ट किया, उससे पहले क्या है कि नियोलिथिक, कैल्कोलिथिक आपको नहीं मालूम है। मैं पहले बता दूँ आपको, proto history is divided into, मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको, proto history is divided into palaeolithic, mesolithic and neolithic age. Palaeolithic मतलब कि ओल्ड रॉक्स जो है 5 लाख से 10 लाख बीसी एरा के अंदर, ठीक है जी। फिर मेसोलिथिक पीरियड आता है 10 लाख टू 6000 बीसी एंड नियोलिथिक आता है आपका 6 से 1000 बीसी। ये सभी साइट्स अर्बन साइट्स नहीं थी, रूरल साइट्स के अंदर आती है। लेकिन कुछ साइट्स ऐसी भी थी जिनको मेटलर्जी मालूम था, उनको कॉपर का इस्तेमाल करना मालूम था। अपार्ट फ्रॉम दिस, जितना भी उनका टाउन प्लानिंग थी वो टाउन प्लानिंग के साथ रहते थे, ग्रिड पैटर्न में थे, उनको ब्रिक का इस्तेमाल करना आता था, तो हम उसको कैल्कोलिथिक एज बुला देते हैं, ठीक है जी। Chalcolithic age, chalcolithic age urban societies हुआ करती थी, जिसके अंदर INDUS VALLEY CIVILIZATION आता है। और INDUS VALLEY CIVILIZATION नेक्स्ट पर जा रहा हूं मैं, ये मूव करने लग जाता है, ठीक है जी। पैलियोलिथिक एज की बात करते हैं सबसे पहले। इसकी एज तो आप समझ ही गए हैं, 5 lakh to one thousand, sorry ten thousand BC, ठीक है जी। डन वाली बात है यहाँ पर, हाँ या ना में बता दो, यहाँ तक क्लियर है, सब समझ आ गया यहाँ तक? हिस्ट्री आप समझ रहे हैं, हिस्ट्री इंटरेस्टिंग है, लेकिन ऐसा नहीं कि हिस्ट्री भी एकदम हलवा है भाई साहब, सुन लिया और समझ आ गया। आपको palaeolithic age, mesolithic age, neolithic age मालूम पता लग गया कि क्या होती है। टाइम पीरियड समझिए, उसके बाद में जो इवेंट्स होंगे वो हम लोग अभी करेंगे ठीक से।
यहां तक समझ आया? डन। चले, पैलियोलिथिक एज अर्लीस्ट पीरियड है स्टोन एज का, ठीक है जी। ये प्लिस्टोसीन पीरियड है। प्लिस्टोसीन तो आपने ज्योग्राफी में पढ़ा हुआ है, प्लिस्टोसीन एरा, जब आइस एज था आपका उसको प्लिस्टोसीन एरा कहते हैं, ठीक है। ये इंडिया में काफी जगह पर फैला हुआ था, मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार, इन सभी एरियाज के अंदर। पैलियोलिथिक एज के अंदर जितने भी रेस थी वो नेग्रिटो रेस थी और वो केव्स के अंदर रहते थे, रॉक शेल्टर्स के अंदर रहते थे। They are most, they were mostly hunting tribes और वो कंदमूल खा करके जिंदा रहते थे या फिर किसी जानवर को मार करके उसको खा करके जिंदा रहते थे। उनको एग्रीकल्चर की नॉलेज नहीं थी, हाउस बिल्डिंग की नॉलेज नहीं थी, पोट्री की नॉलेज बिल्कुल नहीं थी और किसी मेटल का इस्तेमाल करना वो बिल्कुल नहीं जानते थे, ठीक है जी। सबसे इंपॉर्टेंट जो डिस्कवरी हुई थी पैलियोलिथिक एज में वो हुई थी आपकी फायर की डिस्कवरी, ठीक है जी। जो भी टूल्स वो उस टाइम पर इस्तेमाल करते थे उसको शार्प नहीं करते थे, बड़े साइज के होते थे, बस पत्थर उठाया, जानवर को मार दिया, वो मर गया, उसको घसीट के ले गए केव्स में, खाल वगैरह उसकी उतारी और उसको खा गए, ठीक है। हंटिंग ट्राइब, जैसे आज के टाइम पर भी हंट करते हैं ना प्रेडेटर्स जो होते हैं आपके, लायन, लेपर्ड या टाइगर एंड ऑल, वो जिस तरीके से खाते हैं वैसे ही खाते थे ह्यूमंस भी उस टाइम पर। ह्यूमंस जो थे वो होमो इरेक्टस थे, ठीक है, होमो इरेक्टस थे और ये agriculture, house building, pottery, metal का इस्तेमाल करना नहीं जानते थे, राइट। और स-, जितने भी टूल्स थे उनके वो काफी बड़े साइज के टूल्स होते थे, ठीक है जी। डन, क्लियर वाली बात है यहाँ तक। चलें आगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बताओ, ठीक है जी। तो इस तरीके से देखिए आप इमेज में देखिए, ये नेकेड है, मार के ले जा रहे हैं, आग का इस्तेमाल करना जानते थे। इसके बाद देखिए ये जो इमेज है इसके अंदर जब जैसे जैसे टाइम बीता कुछ इवॉल्व तो करेंगे ना अपने आप को ये। तो यहाँ पर क्या हुआ देखिए, ये अब हाफ नेकेड है, ये जितना भी, अ, जो स्किन होती थी एनिमल स्किन उसको पहन लेते थे, बाकी खा जाते थे। अब फायर का इस्तेमाल हो गया था तो भाई ये तंदूरी टिक्का वगैरह सब बनाना सीख गए थे ये, it means ये बारबेक्यू करके खाने लग गए थे अब, ठीक है, टाइम के अकॉर्डिंगली। तो यहाँ पर ना पैलियोलिथिक एज को डिवाइड किया हुआ है डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस के अंदर, ठीक है। तो ये 5 लाख से 50 लाख तक मैंने स्टार्टिंग में बताया था, 5 लाख से 50,000 ईयर्स पहले और 50,000 से 40,000 ईयर्स पहले और 40,000 से 10,000 ईयर्स पहले पैलियोलिथिक एज को डिवाइड किया हुआ है डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस के अंदर जो वो इवॉल्व हुए हैं, डेट्स इट, ठीक है। होमो इरेक्टस से होमो सेपियंस पैलियोलिथिक एज में ही आए थे, होमो इरेक्टस से होमो सेपियंस पैलियोलिथिक एज में ही आए थे। फायर का इस्तेमाल करना जानते थे और ये ग्रेजुअली इवॉल्व हुए थे। इस टाइम पर ये केव्स वगैरह में रह रहे हैं और इस टाइम भी केव्स में ही रहते थे, लेकिन केव्स में रहना, रह करके ये कुछ पेंट वगैरह करना स्टार्ट कर दिया था इन्होंने, ठीक है जी।
डन वाली बात है। यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर कुछ साइट्स के नाम लिखे हैं, उन साइट्स को देख लेते हैं सबसे पहले। सोन वैली now in Pakistan, इस जो पाकिस्तान का जो कश्मीर है वहां पर, ठीक है, हालांकि उसके पास है नहीं, फिर भी यहाँ पर लिख दिया गया जो पाकिस्तान वाला कश्मीर है उधर, तो उसके पास है नहीं, मैं ये पहले क्लियर कर दूं, पाकिस्तान वाला जो कश्मीर है वो भी अपना ही है, ठीक है, लेकिन अभी जो उसने एनेक्स कर रखा है, इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है वहां पर, ठीक है जी। इसके बाद दिदवाना राजस्थान, हिरन वैली गुजरात और भीमबेटका मध्य प्रदेश में और बेलन वैली इन यूपी मिर्जापुर में, वहां पर इसके एविडेंसेस मिलते हैं कि ये लोग रहते थे वहां पर। अब मुझे एक बात समझ नहीं आती कि ये लोग वहां रहते थे और इवॉल्व हुए हैं Homo erectus to Homo sapiens and modern man, तो कुछ लोग ये क्यों कहते हैं कि आर्यंस बाहर से आए थे? उसके ऊपर भी बात करेंगे, अभी सारा डाउट क्लियर होगा आपका। अपार्ट फ्रॉम दिस आपके 50,000 से 40,000 बीसी पीरियड में जो एरिया जहां पर ये लोग रहने लगे थे वो थी Narmada valley, Tungabhadra river, Potwar plateau जो इंडस और झेलम के बीच में एरिया है वहां पर। और फिर बाद में ये लोग पैन इंडिया में रहने लगे थे, Andhra Pradesh, Karnataka, Maharashtra, central MP, southern UP, Chota Nagpur plateau, Andhra Pradesh के कई इलाके, यहाँ पर ये लोग रहने लगे थे। होमोसेपियंस इसी टाइम पर इवॉल्व हुए थे, that is chalcolithic age. I hope everything is taken care of. समझ आया तो बताओ, नहीं आया तो मैं रिपीट फिर दूसरी क्लास में करूंगा, ठीक है। डन वाली बात है यहाँ पर। लाइक तो क्या ही करोगे आप लोग, कौन कह रहा नहीं ले सकते, बिल्कुल ले सकते, ठीक है बच्चे। एक अंडरस्टैंडिंग की बात है, आप अंडरस्टैंडिंग के साथ पढ़ेंगे, बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो आपको पता रहेगा कि कहां से कहां तक पहुंचे हम, इसलिए पढ़ना जरूरी है। कहां से क्वेश्चन आता है नहीं आता है वो बात की बात है। आप यूपीएससी को नहीं जानते, यूपीएससी आपको नहीं जानता है, वो आपसे क्वेश्चन कहीं से ही पूछ सकता है। पूछ सकता है कि होमोसेपियंस भैया बताओ कौन सी एज में अपीयर हुए थे, बताना पड़ेगा आपको पैलियोलिथिक एज में हुए थे। कौन सी पैलियोलिथिक एज में, लेटर पैलियोलिथिक एज में, कब? अरे भाई चालीस हजार से दस हजार साल के बीच में, forty thousand to ten thousand BC period के बीच में, ठीक है जी। चलें आगे चलेंगे। मेसोलिथिक एज आती है इसके बाद। मेसोलिथिक एज क्या है आपका, देखिए आप थोड़ा सा ज्योग्राफी को यहाँ पर अब इंसर्ट कीजिए। ज्योग्राफी में आपने एक वर्ड सुनी थी Holocene period. Holocene period ten thousand years पहले ही स्टार्ट हुआ है, टेन थाउजेंड बीसी में स्टार्ट हुआ है, ठीक है। लगभग लगभग आपका बारह हजार साल पहले। उस टाइम पे क्या हुआ था कि जो धूल थी अर्थ के आसपास वो छट गई थी, जो मिट्योर एक टकराया था उसके बाद एक डस्ट क्लाउड अर्थ के आसपास आ गया था, वो अब हटना स्टार्ट हुआ था तो सन रेज पहुँच गई थी कहाँ, अर्थ के ऊपर, और यहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज होने लगा तो क्लाउड फॉर्मेशन वगैरह हुआ, आइस मेल्ट होनी स्टार्ट हुई। जब रेनफॉल हुई तो ग्रास उगी, ग्रास के बाद फिर आपका सेटल्ड लाइफ स्टार्ट हो गई थी अर्थ पर। ठीक है, कब? आज से बारह हजार साल पहले, अगर हम टाइम बोले तो टेन थाउजेंड बीसी पहले। ठीक है जी, तो यहाँ पर क्या है आपका मेसोलिथिक एज बुलाते हैं उसको। मेसोलिथिक एज जो है वो आपका स्टोन एज के साथ ही, कोई दिक्कत नहीं है, स्टोन एज ही है अभी भी। मेसोलिथिक एंड नियोलिथिक ये दोनों हेलोसिन पीरियड के साथ बिलोंग करते हैं। बात ज्योग्राफी की, सब कुछ यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है clearly. Mesolithic man lived on hunting, fishing, food gathering and in later stage, stage they domesticated animal. क्यों? क्योंकि एनिमल ग्रेज करते थे, घास वगैरह जो थे वो चरते थे। घास उगी थी कब? जब रेनफॉल स्टार्ट हुआ था। कब? Holocene period. Getting my point? दस हजार बीसी में, टेन थाउजेंड बीसी। ठीक है, इस टाइम पर जो इनके टूल्स थे, अब, अब देखिए प्रायोरिटीज चेंज हो गई। प्रायोरिटीज क्या चेंज हो गई? अब शिकार पे नहीं जाना, अब भैया अब घास है, सेब है, अंगूर है, हम तो वो खाएँगे। मन किया कभी कभी सैटरडे को बारबेक्यू कर लेंगे। तो अब ये इन्होंने क्या किया कि अब प्रायोरिटीज चेंज हुई, तो अब ये बो एंड एरो, ये आपको केव की पेंटिंग से मिलेगा एविडेंस कि उस टाइम पर जो एज थी उसमें बो एंड एरो इवॉल्व हो गए थे और जो टूल्स थे वो काफी शार्प थे, स्मॉल साइज के हो गए थे। ठीक है जी, दे रिड्यूस्ड इन साइज। ठीक है, गॉट इट। चलें आगे। मेसोलिथिक के और कौन-कौन से हमारे पास एस्पेक्ट्स हैं, मैं समझ रहा हूं कि हम सिर्फ ये देख लें कि कौन-कौन से एरियाज हैं और कोई एडवांसमेंट मिली हो उस एज में, तो एरियाज देख लेते हैं कहां पर लिखा है। हाँ जी, तो यहाँ पर कैमूर हिल्स, यूपी में कैमूर हिल्स है, वहां से एविडेंसेस मिलते हैं कि लोग यहाँ पर रहते थे। भीमबेटका केव्स, खारवाड़, आपका सुंदरगढ़, संबलपुर, ये सभी के सभी मतलब सेंट्रल इंडिया का जितना भी रिफ्ट वैली है, Narmada rift valley, Vindhya mountain range, Satpura mountain range, जहां पर फॉरेस्ट एरिया ज्यादा है वहां पर ये लोग रहते थे केव्स के अंदर। ठीक है जी। Animal dominate the scene of most Mesolithic rock and sites, मतलब कि जितने भी पेंटिंग होती थी उसके अंदर एनिमल्स ही दिखते थे, मतलब जैसे कि हंटिंग सीन है कोई, या शेर दिखा दिया उन्होंने बना करके। ठीक है, कहने का मतलब है कि पेड़, पीपल वगैरह, डेकोरेटिव आइटम, उसका इस्तेमाल नहीं होता था। अभी भी हंटिंग ट्राइब्स ही थे। गॉट इट? चलें आगे। देन वी हैव, uh, छोड़ दीजिए इसको, लिव इट, नियोलिथिक के अंदर आ जाते हैं। देखिए इस टाइम पर ना आपको हट्स दिख रही है, सेटल्ड लाइफ थी, हट्स दिख रही है आपको। <clears throat> अभी आपको बड़े ब्रिक्स के बने हुए घर नहीं दिख रहे। ये इंडस वैली इसके बाद आएगी, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये प्रेडिसीसर है किसके, INDUS VALLEY CIVILIZATION के, या रूरल एरियाज हैं ये, जो जितने भी साइट्स हैं मेसोलिथिक, नियोलिथिक, ये रूरल साइट्स है, they were not developed at par, right. So Neolithic देखते हैं हम, फूड प्रोड्यूसिंग स्टेज थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन कि भैया उस एज का बताइए जिसके अंदर ह्यूमंस फूड, अ, गैदरर से फूड प्रोड्यूसिंग स्टेज में चेंज हुए या शिफ्ट हुए। Getting my point? Food gathering से फूड प्रोड्यूसिंग स्टेज में नियोलिथिक, ठीक है जी, नियोलिथिक। इस टाइम पर ये लोग अब एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गया था, तो देखिए ये fruit, corn like ragi, horse gram, ये सभी चीजें ये उगाना स्टार्ट कर दिया था। कैटल, शिप एंड गोट, इसको डोमेस्टिकेट करते थे, ठीक है जी। फर्स्ट मैन मेड पोटरी, अब सेटल लाइफ है तो किसी चीज में तो रख के खाएँगे ना, रख के कहाँ खा रहे हैं ये, इसलिए वो पोट्स वगैरह बना रहे हैं, बर्तन बना रहे हैं, स्टोर करने के लिए भी और खाने के लिए भी, ठीक है जी। डिनर सेट बना लिया है इन लोगों ने, ठीक है जी, क्ले का बना हुआ, और पोटर व्हील के ऊपर बनाते थे वो लोग, ऐसे नहीं कि यूँ ही बना दिया भाई कुछ भी। Love you too my dear friend, potter's wheel का इस्तेमाल होता था, ठीक है। Getting my point? That's it, so more than sufficient this thing. हट जाता हूँ मैं सामने से। ये देखिए आपको शॉन द शिप, क्योंकि ये डोमेस्टिकेट होना स्टार्ट कर दिया था, तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कि ग्राइंडर वगैरह सब दिख रहा है आपको, gypsum and mortar and all this tools are sharpen, है ना। पोट्स दिख रहे हैं आपको क्ले के बने हुए। ये जो पोट्स हैं रेड एंड ब्लैक मैंने अलग से दिखाया कि ये बाद में ऐसे इवोल्व हुए थे, डेकोरेटिव आइटम्स बन गए थे। ये क्ले का है, ये क्ले के ऊपर भी जो आप डिजाइन देख रहे हैं वो एज सच कुछ डेकोरेटिव आइटम्स नहीं है, ज्योमेट्रिकल शेप्स ही इस्तेमाल करी है, ठीक है, ज्योमेट्रिकल शेप्स ही इस्तेमाल करी है इन्होंने। गेटिंग माय पॉइंट? चलें आगे चलते हैं। सो, कुछ नियोलिथिक साइट की इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, नाम आपने बचपन में सुने होंगे, एनसीईआरटीज में नहीं सुने तो आप सुन लीजिए। बुर्जा होम, गफकराल, ये कुछ जम्मू एंड कश्मीर में साइट्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ साथ सराय खोला तक्षशिला में बहुत इंपॉर्टेंट है, कोलदीवा बेलन वैली में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। Apart from this Amri, Kot Diji, Kot Diji, ये सभी साइट्स हैं। मैं इन सब चीज़ों में अभी पढ़ना नहीं चाह रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन बहुत रेयर है एनसीईआरटी के। अगर हम बात कर रहे होते किसी दूसरे एग्जाम की like your C A P F and I A S, तो हम लोग इसको डिटेल में पढ़ते, बट अभी आप लोग इसको छोड़ दीजिए। जो जिन नाम पे मैंने टिक किया वो नाम आप जरूर याद रखेंगे। बुर्जाहोम, गुफकराल, सरायखोला, कोलदीवा, आमरी, कोट दीजी, ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं। ये आपको मेहरगढ़, आपसे क्या पूछा जा सकता है कि INDUS VALLEY CIVILIZATION के प्रीडिसेसर्स कौन-कौन है। ये INDUS VALLEY CIVILIZATION के प्रीडिसेसर्स हैं सारे के सारे, ठीक है जी, गॉट इट। ये इंपॉर्टेंट है सिर्फ, राइट। सो ये आप देख पा रहे हैं बुर्जाहोम हेयर, मेहरगढ़, कोलदीवा, राइट, चिरांद, हप्पू सिंह वाला, ये कुछ यहाँ पर साइट्स हैं, ठीक है। Now we are going to jump on the chalcolithic age. अब कैलकोलिथिक एज स्टार्टिंग में आपको बताया कि अर्बन लाइफ या सिविलाइजेशन जहाँ से स्टार्ट हुई उसको हम कैलकोलिथिक एज में रखेंगे, जहाँ पर मेटलर्जी या फिर knowledge of metal, specially the copper की नॉलेज थी उन लोगों को, तो वो कैलकोलिथिक एज में आएगा, ठीक है जी। कॉपर स्टोन एज का मिक्सचर है ये, 3000 टू 500 बीसी तक ये चला, ठीक है। यहाँ पर जो एक एरिया है वो भी डिफाइंड है कि किस एरिया में ये लोग रहते थे। देखिए पहले ये INDUS VALLEY CIVILIZATION के जो लोग थे वो इंडस रिवर के आसपास और घग्गर हाकरा रिवर के आसपास, इट मीन्स गुजरात, राजस्थान में, हरियाणा में, अ, और महाराष्ट्र तक एविडेंसेस मिलते हैं INDUS VALLEY CIVILIZATION के, जो कि कैलकोलिथिक एज के साथ बिलोंग करते हैं। अब कैलकोलिथिक एज का क्या मतलब है कि first metal to be used was copper, ठीक है जी, और कभी-कभी वो ब्रॉन्ज का भी इस्तेमाल करते थे, तो स्टोन एज से निकल चुके थे और मेटल्स का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया था इन्होंने। प्रोमिनेंट साइट प्री हड़प्पन या, अ, प्री हड़प्पन ही बोल देते हैं हम इसको, कैलकोलिथिक कल्चर के अंदर जो साइट्स हैं वो है आपकी खेतरी माइंस इन राजस्थान, जहाँ से कॉपर मिलता था। कालीबंगा, कालीबंगा INDUS VALLEY CIVILIZATION से पुराना है, प्रीडिसेसर है, ठीक है जी, राजस्थान में है। बनवाली इन हरियाणा, कोट दीजी इन सिंध, यहाँ पर अर्बनाइजेशन स्टार्ट हो चुका था even before the Harappa and Mohenjodaro, ठीक है जी। They used to produce wheat and rice as their main staple diet. Apart from this, oh Ram, अरे पंगा है भाई, इसको मूव कैसे करते हैं? ओके, ऐसे ऐसे करते हैं ना। ओके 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 ओके, चलो जी, ठीक है, चलिए जी। So they use different type of pottery, जिसमें से ब्लैक एंड रेड वेयर जो मैंने पहले दिखाई थी ना आपको, क्ले के साथ रेड, रेड का मतलब है कि वो भैया, अ, फनल जो, जो अपना क्या कहते हैं उसको हम, अ, क्रूसिबल में बनी हुई है, वो क्या बोलेंगे हम उसको, अरे भट्टी को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, वहाँ पर बनी हुई है, ठीक है जी। पोटर्स व्हील का इस्तेमाल अभी भी होता था और व्हाइट लाइन डिजाइन इस्तेमाल की जाती थी उसके ऊपर। गॉट इट। चलें next one, next one important site कौन कौन सी है। इंपॉर्टेंट साइट पे आने से पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। चले जी बताइए, क्वेश्चन बताइए। हाँ जी, palaeolithic age, mesolithic age, neolithic age, chalcolithic age, जरा मैच द फॉलोइंग लगाओ। अभी मेहरगढ़ का नाम आपने कहाँ सुना? मेहरगढ़ का भी रिसेंटली नाम सुना आपने, कहाँ सुना बताइए। चलिए पैलेोलिथिक एज की बात करते हैं सबसे पहले तो हम। पैलेोलिथिक एज बेलन वैली का नाम सुना आपने? मेसोलिथिक एज के अंदर आपने भीमबेटका का नाम सुना, ठीक है। हमारे पास कोई ऑप्शन निकल रहा है वन के साथ बी दिख रहा है कहीं पर, एक ही से निकल रहा है आपका टू ए टू के साथ ए, हमारा एक ही मैच से क्वेश्चन निकल रहा है, डेट इज बी। हम फिर भी चेक कर लेते हैं। नियोलिथिक एज जो है वो आपका मेहरगढ़ है, नियोलिथिक एज मेहरगढ़ में आपने नाम सुना। कैल्कोलिथिक एज नवदा तोली है, ये डन वाली बात है यहाँ पर। चलिए सेकंड पर आइए, first animal to be domesticated during stone age were, हाँ जी, जो डोमेस्टिक किए जाते थे स्टोन एज में वो कौन थे? Dog, goat, sheep, dogs, horses, goat, horse, sheep, goat, या फिर शिप, एलिफेंट, डॉग। लास्ट में एलिफेंट है, डी। एक ऑप्शन एलिफेंट है, आपने दूर दूर तक एलिफेंट नहीं सुना तो ये होगा ही नहीं, इन तीनों में डिसाइड कर लीजिए। नहीं मैंने भी आपको दिखाया था ना अपना वो कौन था वो cartoon character, Shaun the sheep दिखाया था।
A is the right answer. ठीक है, डन। चलें आगे। आगे क्या है हमारे पास? Nomadic man started settling in. Question ही आपके सामने है, बड़ा एम्फोसिस करके आपको बताया था कि nomadic man started settling in Palaeolithic, Mesolithic, Neolithic या फिर कैल्कोलिथिक एज। हेलोसिन पीरियड कब लगाया था आपने? हम्म, बताओ बताओ, शाबाश, फटाफट से यार, come on, don't have time, काफी टाइम हो गया। They started settling in Mesolithic age, right? Paleolithic age में तो फूड गैदरर्स थे वो, नहीं, मेसोलिथिक एज में स्टार्टेड सेटलिंग इन, केव्स में रहना स्टार्ट कर दिया था। मेसोलिथिक एज में उन्होंने रहना स्टार्ट कर दिया था। B is the right answer. Man moved from food gathering to food producing. Food gather से अब वो पोर्ट्स वगैरह बना करके रहने लगा था। इसका आंसर आपका नियोलिथिक एज होगा। दोनों क्वेश्चन में फर्क है, ठीक है। Then we have greatest innovation of man in the Palaeolithic age. सबसे बड़ी इनोवेशन क्या थी? Metal implements, potter's wheel, discovery of fire, और सबसे लास्ट में है spinning and weaving. D is spinning and weaving. चले जी, डिस्कवरी ऑफ फायर। चले, तो यहाँ तक तो समझ आ गया होगा आपको पैलियोलिथिक, नियोलिथिक, मेसोलिथिक। कुछ कई बच्चों ने तो फर्स्ट टाइम देखा होगा ये, जिन्होंने फर्स्ट टाइम देखा है एक बार लाइक बता दो और एक ऑनेस्टी से बता दो कि हाँ सर हमने तो फर्स्ट टाइम इसको इतना पढ़ लिया है। देखिए 27 मिनट में आपको ये पूरा टॉपिक हटा दिया गया है। क्वेश्चन कभी पूछेगा तो वो क्वेश्चन किस टाइप से है वो भी मैंने आपको दिखा दिया है यहाँ पर, ठीक है। ठीक है जी, अब आपको आइडिया होगा कि अर्बनाइजेशन जिस एरिया में थी और मेटल्स का इस्तेमाल करना जानते थे जिस पीरियड में, उसको हम कैल्कोलिथिक एज कहते हैं। Chalcolithic age is bronze age, time period, the, the, the civilization is Harappa. Civilization, the word itself is quite ironic, क्योंकि इंसान तो ऐसे हर जगह रहते होंगे, अफ्रीका में भी कोई जगह होगी, लोकेशन होगी, ऐसी चाइना की तरफ भी, रशिया की तरफ भी, यूरोप में भी, है ना, हर जगह ऐसा होगा, ऑस्ट्रेलिया में भी, नॉर्थ अमेरिका में भी, है ना, फूड गैदरर्स रहते होंगे।
तो सिविलाइजेशन का क्या मतलब है? सिविलाइजेशन एथिक्स के साथ जीना, प्लानिंग के साथ जीना, ठीक है, एक काम करने का तरीका है, प्रोसीजर है, प्लानिंग है हर एक काम में, ठीक है। सब कुछ पहले प्लानिंग करना है फिर उसको इम्प्लीमेंट करना है। इट इज सिविलाइजेशन कि भैया मैं, अ, अ, कुछ बिजनेस हो रहा है या बिजनेस कर रहे हैं, बेशक ट्रेडिंग ही कर रहे हैं, तो उसके ऊपर भी नज़र रखी जा रही है, उसके ऊपर भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है। तो सिविलाइजेशन का मतलब है कि आप अपने टाइम से आगे हैं, way ahead of their time. They were Harappan civilization. ऐसी चार सिविलाइजेशन हुई थी वर्ल्ड में, उसके बाद कोई सिविलाइजेशन नहीं हुई है, ठीक है। नाइल रिवर इजिप्ट में, वहां पर सिविलाइजेशन थी। टिग्रिस यूफ्रेट्स आज का ईरान इराक, वहां पर सिविलाइजेशन थी। इंडस रिवर इंडियन सब कॉन्टिनेंट, यहाँ पर सिविलाइजेशन थी। और येलो रिवर इन चाइना, वहां पर सिविलाइजेशन थी। चार सिविलाइजेशन कंटेम्प्ररी थी एक दूसरे के, साइमल्टेनियसली हो रही थी ये, ठीक है। रिवर के आसपास लोगों ने रहने का एक सभ्य तरीका खोज निकाला था। भारत में भी एक ऐसी जगह थी हड़प्पन सिविलाइजेशन, ठीक है। हड़प्पन सिविलाइजेशन एक फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन है, इसको ही हम INDUS VALLEY CIVILIZATION कहते हैं। Harappan civilization and Indus Valley Civilization both are same. Harappan इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पहली साइट थी जिसको डिस्कवर किया या अनअर्थन किया जा चुका था। हम्म, गजब। चले जी, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन का ये जो जितने भी कंटेम्प्रेरी साइट्स हैं, इसमें maximum area INDUS VALLEY CIVILIZATION का ये है eight lakh square kilometre, eight lakh square kilometre, ठीक है जी। इसको हम INDUS VALLEY CIVILIZATION के नाम से भी जानते हैं। जो मेजर रिवर्स हैं, इंडस रिवर और इसी के साथ साथ घग्गर हाकरा बेल्ट के आसपास जितनी साइट्स थी, इसको हम INDUS VALLEY CIVILIZATION के अंदर ही रखेंगे। Harappa was the first site, इसलिए इसको हम हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन भी कहते हैं। ये प्रोटो हिस्ट्री से बिलोंग करते हैं क्योंकि इसकी जितनी भी लैंग्वेज थी वो पिक्टोग्राफिक थी। अब पिक्चर के अंदर किस तरीके से वो कन्वे करना चाह रहे हैं मैसेज, अपने को नहीं मालूम कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। वो मछली टंगी हुई है, एक बंदा स्पेयर लेके खड़ा हुआ है, उसके हाथ में, ए, उम, what call, एक घड़ा है, तो वो क्या कहना चाह रहा है, है ना, कुछ नहीं मालूम कि वो क्या कन्वे करना चाह रहे हैं। तो लैंग्वेज ना मालूम होने की वजह से इसको हम प्रोटो हिस्ट्री में रखेंगे। रिकॉर्ड ऑफ इवेंट्स हैं लेकिन उसका हमारे पास कम्युनिकेशन नहीं है, ठीक है जी। And it belong to the bronze age, right. It is, uh, the while the classified as civilization, it is quite older than Chalcolithic age, क्योंकि Chalcolithic age, उफ राम, एक तो ये हिलना स्टार्ट हो जाता है। चलिए डोंट वरी, मैं नेक्स्ट पर आ रहा हूँ। ये सभी चीजें हैं आपकी। हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन जो है वो आपका ट्रायंगुलर शेप में आपको मिलेगी, ट्रायंगल शेप में, ठीक है जी। लार्जेस्ट है सभी साइट्स में। इसके अंदर आप लोकेशन देखेंगे क्या है। सबसे नॉर्थ में जो साइट आपको हड़प्पन वैली की मिलेगी वो है मांडा इन जम्मू। सबसे वेस्ट में आपको सुक्ता जेंडोर मिलेगा जो कि बलूचिस्तान में, सबसे ईस्ट में आलमगीरपुर जो कि यूपी में, और सबसे साउथ में आपको दायमाबाद मिलेगा, दायमाबाद इन महाराष्ट्र, ठीक है। तो आप INDUS VALLEY CIVILIZATION से गोदावरी भी क्रॉस कर जाइए, आपको मिल जाएगा INDUS VALLEY CIVILIZATION, that is Chalcolithic age, ठीक है। ये तो पुराना है मा-, मालवान साउथ गुजरात, उससे आगे तक और एक्सकवेशन हुई तो और ज्यादा अपने को, अ, एविडेंसेस मिले हैं दायमाबाद इन महाराष्ट्र, ठीक है। ये पूरे के पूरे जितनी भी साइट्स हैं यहाँ पर, जितने भी एविडेंसेस मिले हैं वहां पर ब्रिक्स की कंस्ट्रक्शन मिली है, ट्रेड करते थे इस तरीके के एविडेंसेस हैं, वीट वगैरह मिल गया है भैया, उसके भी वीट एंड राइस उसके भी एविडेंस मिलते हैं, वोवन क्लॉथ उसके भी एविडेंसेस मिलते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस पोटरी भी मिलती है हर जगह, ठीक है। तो मोर और लेस स्ट्रक्चर वाज सेम, चाहे वो आपका कश्मीर हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे यूपी हो, चाहे आपका ईरान की तरफ एरिया हो। गॉट इट, ठीक है जी। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो INDUS VALLEY CIVILIZATION में एडवांसमेंट जो थी इनकी, वो थी टाउन प्लानिंग की। The cities were divided into two parts, citadel, the upper part, the raised part is citadel and the lower part. Citadel में रहते थे रिच इन्फ्लुएंशियल क्लास जो ट्रेड करते थे, मेसोपोटामिया के साथ ट्रेड करते थे, पैसा ही पैसा था उनके पास, तो वो साइटडल में रहते थे, अपर पार्ट था। डिवीजन ऑफ सोसाइटी उस टाइम भी थी, ठीक है। एंड देन हमारे पास क्या आ जाता है, लोअर पार्ट। लोअर पार्ट में रहते थे आर्टिसंस, जो डेली वेज अर्नर्स होते हैं, वो लोग यहाँ पर रहते थे, ठीक है। टाउन प्लानिंग काफी प्लानिंग के साथ करते थे, ग्रिड पैटर्न में प्लानिंग करते थे ये, ग्रिड पैटर्न में। आप किसी भी चौक से खड़े होंगे तो आपको वहां से सेंटर दिखेगा, ठीक है, और, अ, सर्कल्स के अंदर इस तरीके से आपका कंस्ट्रक्शन हुआ हुआ है ग्रिड पैटर्न के अंदर, ठीक है। और ये लोग बर्न्ट ब्रिक का इस्तेमाल करते थे, बर्न्ट ब्रिक का इस्तेमाल करते थे हर एक कंस्ट्रक्शन के अंदर, राइट। और जो ब्रिक जो थी वो आपकी seven into fourteen into twenty eight centimetre cube, ठीक है जी। और जो घर बने होते थे दस बीस चालीस सेंटीमीटर की सिटी वॉल में, मतलब वॉल का साइज बता रहा हूँ, दस इंटू बीस इंटू चालीस, उसके हिसाब से बने होते थे। एक्सीलेंट ड्रेनेज सिस्टम भी था इनके पास, एक ड्रेनेज सिस्टम भैया, नालियां होती थी, घरों से नाल सारा सब जो वेस्ट वाटर है वो निकलता था, और ये सब कुछ कवर्ड थी, खुला नहीं था कि डेंगू वगैरह हो रहा है लोगों को, नहीं, इतना वेल प्लान्ड था सब कुछ, ठीक है जी। अब इन सब चीज़ों को डिस्कस करने के लिए मैं आपको ले जाता हूँ एक स्लाइड पर, जो कि है अच्छा ये ना सील्स है, उस पर जाने से पहले सील देखिए। ये सील इस्तेमाल करते थे traders. For example Mesopotamia order book किया है, वहाँ से कोई लेने गया है सामान को, या जो मेन आपका चीफ होता है बिजनेस का, जो प्रोपराइटर होता है, वो गया तो वो सील दिखाता था कि भैया मेरे को उस ट्रेडर ने भेजा है, वो कहता था हाँ हाँ ये सील मैच कर रही है। जैसे पुराने फिल्मों में होता ना, नोट को फाड़ देते थे, फिर वो एक ट्रेडर जाता था, वो दोनों नोट को जोड़ के देखते थे, हाँ हाँ चढ़ा दो सोना, है ना, शिप के ऊपर। ठीक है जी। तो उसी तरीके से सील का इस्तेमाल होता था। ओ हाथी की सील, चलो ये भाई सब आया साउथ की तरफ से। ये देखिए यहाँ पर यूनिकॉर्न कहते थे उसको, हालाँकि साफ दिख रहा है कि बुल है ये, ठीक है, इसको यूनिकॉर्न कहते थे, और वैसे हाँ साफ पता लग रहा है कि ये राइनोसोरस है, ठीक है जी। तो ये सील का इस्तेमाल ट्रेडर्स करते थे, ठीक है जी। इसमें से एक इम्पोर्टेंट सील है आपकी ये वाली। ये जो सील है उस टाइम पर जितने भी लोग थे वो टेम्पल्स का तो देखिए नहीं पता लगा है कि टेम्पल्स थे कि नहीं थे। अब जब एक असेंबली हॉल मिला है, साइटडल मिला है, ग्रेट बाथ मिला है, तो क्या पता टेम्पल भी हो, लेकिन प्रॉपर गर्भगृह के अंदर मूर्ति रखी हुई नहीं मिली है। इससे ये पता लग जाता है कि ये लोग नेचर को वर्शिप करते थे, नेचर को वर्शिप करते थे। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये एक फिगर को मानते थे जिनको पशुपति महादेव कहा जाता है। पशुपति महादेव, पशुपति महादेव शिवा जैसे लगते हैं। यहाँ पर देखिए एक इंसान योगिक पोस्चर में बैठा हुआ है। एक तो ये पेन हिल जाए पहले, देखिए ये देखिए योगिक पोस्चर में बैठे हुए हैं, बिल्कुल ऐसे ऐसे महादेव होते हैं अपने योग निद्रा में। एक प्लेटफॉर्म पर, एक रेज्ड प्लेटफॉर्म पर बैठे हुए हैं। उस रेज्ड प्लेटफॉर्म पर दो हिरण बने हुए दिख रहे हैं। ये सील टूटी हुई है इसलिए दूसरा नहीं दिख रहा है, लेकिन उसके कुछ तो यहाँ पर विजिबल हो रहा है। यहाँ पर देखिए आपको बुल दिख रहा है। हाँ जी सर जी, हाँ जी सर, अभी लाइव हूँ। तो ये आपको देखिए एक बुल दिख रहा है, इधर आपको एक टाइगर दिख रहा है, इधर आपको एक एलिफेंट दिख रहा है, इधर आपको एक राइनोसरस दिख रहा है, ठीक है जी। तो deer, bull, tiger, elephant and rhino. यहाँ पर हॉर्स नहीं दिख रहा है, हॉर्स का कोई मेंशन नहीं है, काउ का नहीं है, ये तो बुल ही लग रहा है इतनी बड़ी बड़ी ना, तो काउ का कोई मेंशन नहीं है यहाँ पर। अपार्ट फ्रॉम दिस यहाँ पर ना एक फिश टाइप जरूर दिख रहा है, लेकिन ये पक्का फिश है कि नहीं है तो बेनिफिट ऑफ डाउट यही होगा कि इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है जी।
कोई टेंशन नहीं आदर्श, ठीक है जी। तो पशुपति महादेव को वर्शिप करते थे, नेचर वर्शिप करते थे। ये क्यों करते थे पशुपति महादेव? मतलब पशु खतरनाक वाले ना आए और जो इनको मिल्क दे रहे हैं या फिर डायरेक्ट ये स्लॉटर करके जिनको कंज्यूम कर रहे हैं वो वाले इनको मिलते रहे, ठीक है जी। डन है, क्लियर। चलें आगे। चले, एक स्लाइड बीच में आई थी जिसके अंदर यहाँ पर कहाँ कहाँ से इंपोर्ट होता था। तो यहाँ पर मेजर इंपोर्ट्स देखिए, गोल्ड, गोल्ड कहाँ से आता था? अफगानिस्तान से, ईरान से, या फिर कोलार गोल्ड फील्ड, केजीएफ, रॉकी भाई थे उस टाइम पर, ठीक है। वायलेंस लाइक साउथ इंडिया से आता था उस टाइम पर, ठीक है। कॉपर खेतरी माइंस राजस्थान में, बलूचिस्तान से, टिन अफगानिस्तान से, ईरान से, लैपस लजूली एक सेमी प्रीशियस स्टोन होता है, अफगानिस्तान से आता था। जेड पामीर से, टर्क्वाइज खोरासन से, स्टेटाइट तापी छाया ईरान में है, बिटुमिन आपके बलूचिस्तान और मेसोपोटामिया से। इट मींस इनको मेटलर्जी की अकल थी, समझ थी, ठीक है जी। तो ये सभी चीजें ये लोग अपनी डिमांड को पूरा करने के लिए ट्रेड करते थे और ये बिजनेस में इन्वॉल्व थे अच्छे खासे, ठीक है जी। और क्या-क्या मिलता है इनको, देखिए यहाँ पर पीपल ट्री, हम्ड बुल, बर्ड, ये अच्छा वो तो सील की बात कर रहे हैं। इसी के साथ साथ आपको फायर ऑल्टर मिलते हैं। फायर ऑल्टर का हवन कुंड की तो बात कर रहे हैं, तो क्या पता उस टाइम पर ये लोग कहते हो हवन करेंगे हवन करेंगे, हम लोग कह रहे हैं कि नहीं इनको टेम्पल्स वगैरह नहीं थे। चलिए ठीक है, टेम्पल्स के कुछ साइट्स नहीं मिले हैं या हमने उस साइट्स को वो टेम्प, चलिए छोड़िए, मैं किसी भी तरीके की क्रिटिसिज्म में नहीं आना चाहता हूँ या ना किसी को क्रिटिसाइज करना चाह रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो फायर ऑल्टर्स थे कालीबंगा और लोथल में फायर ऑल्टर्स थे, वहां पर हवन किया जाता था, ओम स्वाहा किया जाता था जी, ठीक है जी। The seal of Pashupati Mahadev, जिसके अंदर एलिफेंट है, टाइगर है, राइनो है, बफेलो है, डियर है, ठीक है जी, डन। तो एनिमल को वर्शिप करते थे और उसी के साथ साथ पशुपति महादेव जी को भी, ठीक है। एग्रीकल्चर की बात करें तो सबसे पहले कॉटन जो थी ये उगाई थी हड़प्पन के लोगों ने, और ये उस कॉटन को सिंडन कहा जाता था। मतलब जो ग्रीक थे ना, जो ग्रीक जिसका ट्रेड होता था, वो लोग इसको सिंडन बुलाते थे, ठीक है जी। और इसी के साथ साथ जो इनका मेन स्टेपल डाइट वो वीट था, वीट के साथ साथ ये बार्ले एंड, अ, ओट्स वगैरह ये सभी कुछ उगाना जानते थे, उसको कंज्यूम करते थे, ठीक है जी। लार्ज स्केल पर डोमेस्टिकेट करते थे एनिमल्स, जिसके अंदर ox, buffalo, goat, humped bull, sheep, pig, गधे और कैमल्स आते थे। Cats and dogs were also domesticated. Horse wasn't, horses जो थे वो रेगुलर यूज में नहीं आते थे, वो ईरान की तरफ ज्यादा मिलते थे, जो बलूचिस्तान एरिया वहां पर हॉर्सेस के कुछ एविडेंसेस मिले जरूर हैं, ठीक है जी।
इसी के साथ साथ प्लॉट फ़ील्ड मतलब कि जो खेत है उसको जोता गया है बीज डालने के लिए, ठीक है जी। तो एक प्लॉट फ़ील्ड का भी एविडेंस मिलता है, एक वुडन प्लो का भी एविडेंस मिलता है, कहाँ से? कालीबंगा से, जो कि राजस्थान में है। टेराकोटा के कुछ मॉडल्स मिलते हैं, बच्चे उनको डेकोरेटिव आइटम्स या टॉय की तरह इस्तेमाल करते होंगे। प्लो के कुछ टेराकोटा मॉडल्स मिलते हैं, कहाँ से? बनवाली और भावलपुर, जो कि आपका वेस्टर्न यूपी और हरियाणा है, ठीक है जी। हॉर्सेस सरकोतला से मिलते हैं और जो मालिक हुआ करता था जब उसकी डेथ होती होगी और ग्रेवयार्ड में उसको डालते होंगे तो डॉग भी उसी के साथ दफना देते थे या कुछ भी ऐसा है, ठीक है। तो ऐसे कुछ एविडेंसेस हैं। चले यहाँ पर इस लास्ट स्लाइड को डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम चलेंगे क्योंकि सात पंद्रह पे क्लास होनी थी, मैं करंट अफेयर्स का देखता हूँ अभी। चलें तो हड़प्पा जो है वो एक पहली साइट है, किसने डिस्कवर किया था सबसे पहले? 1921 में दयाराम साहनी जी ने, ठीक है जी। कहाँ पर है ये? West Punjab Montgomery district Pakistan में। कौन सी नदी के तट पर? रावी नदी के तट पर, ठीक है जी, रावी नदी, ठीक है जी। Mohenjodaro, it was excavated in 1922, one year back after the Harappan Harappan site. In 1922 by the R.D. Banerjee. It is situated in the Larkana district in Sindh on the right bank of river Indus, now in Pakistan. Great granary यहाँ से मिली है, ग्रेट बाथ यहाँ से मिला है, पीस ऑफ वोवन क्लॉथ एक कपड़े का टुकड़ा मिला है यहाँ से। Bearded man in steatite, bearded man in steatite एक मतलब क्ले का बना हुआ है वो मिला है। ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल, एक गर्ल है डांस कर रही है, उसका फिगर मिला है मोहनजोदारो से, ठीक है। असेंबली हॉल मिला है, इट मीन्स वहाँ पे सभा और समिति हुआ करती थी जिसके अंदर वुमेन भी पार्टिसिपेट करते थे, गिल्ड्स भी होते थे उसके अंदर, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस ये समझने वाली बात है कि कॉन्स्टिट्यूशन से, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से पंचायती राज को बनाया गया है कि पंचायती राज तो एक, एक इंटीग्रल पार्ट था हमारी सोसाइटी का, कॉन्स्टिट्यूशन से सिर्फ उसको यूनिफॉर्मिटी दी गई है। समझने की बात है यहाँ पर इस टाइम पे पंचायत लगती थी, कॉन्स्टिट्यूशन ने उसको एक यूनिफॉर्मिटी प्रोवाइड करी है। कॉन्स्टिट्यूशन ने पंचायत को बनाया नहीं है, सिर्फ ऑर्गेनाइज करने की बात करी है आर्टिकल 40 के अकॉर्डिंगली। गेटिंग माय पॉइंट? चलें तो यहाँ से असेंबली हॉल, सभा समिति होती थी भाई साहब बहुत हजारों साल पहले, 5000 साल पहले से। कॉन्स्टिट्यूशन अभी 1940, 1950 में आपका एनफोर्स हुआ है, ठीक है। तो मोहनजोदारो जो है वो आपका असेंबली हॉल भी था वहाँ पर। Apart from this urban planning और अर्बनाइजेशन यहाँ पर बेसिक फीचर है। माउंट ऑफ द डेड भी कहा जाता है मोहनजोदारो को, ठीक है जी। ऐसा माना जाता है कि फ्लड आई थी इस वजह से ये खत्म हो गया, इसका डिमिनिश हो गया ये। अपार्ट फ्रॉम दिस चानहुदारो एक साइट है, एन गोपाल मजूमदार और मैके ने उसको डिस्कवर किया था, इंडस रिवर के लेफ्ट बैंक पर है। कालीबंगा एक फेमस साइट है, एक घोष ने उसको डिस्कवर किया था। ब्लैक बैंगल्स होते हैं ना, वंग बुलाते हैं पंजाबी में, वंग मतलब बैंगल्स। नहीं मैं काम धंधे सारे छੱਡ के तेरी वंग दा ले ला नाप, तो वो ही वंग है ये, ठीक है। Kalibangan, black bangles discovered in 1953 by A Ghosh, और ये आपके राजस्थान में घग्गर नदी के तट पर मौजूद है। अभी फिलहाल हम इतना ही करेंगे। आई होप आज का सेशन आपको पसंद भी आया है, साथ ही साथ हेल्पफुल भी रहा है। इसी तरीके से हर रोज आगे चलते रहेंगे तो एक क्लियर पिक्चर हमारे सामने आ जाएगी कि कौन सी डायनेस्टी किसके बाद आई, कौन सा इवेंट कब हुआ और इंपॉर्टेंट इवेंट्स कौन कौन से थे। Right, you guys take care and I will see you tomorrow. जय हिंद, जय भारत।